और इस गाने पर डांस करने वाली एक्ट्रेस रातो रात संसनी बन गई ये गाना 1971 में प्रदर्शित फिल्म मेरा गाउ मेरा देश का मुख्य आकर्शन था इस सूपर हिट फिल्म में दो गाने और थे और ये दोनों भी खूब लोग प्रिये हुए एक गाना ये था आया आया तो बताओं ये वो गाने थे जो मेरा गाउ मेरा देश की काम्याबी के आधार बन गए थे और इन गानों पर डांस करने वाली इस डांसर की अधाईगी के सामने उस फिल्म की नाईका और उस जमाने की प्रमुक हिरोईन आशा पारिख की अधाईगी भी फीकी पड़ गई उस डांसर ने दर्शकों पर ऐसा जादू किया कि उस जमाने के कई बड़े फिल्मकार अपनी फिल्मों में उसे मुख्य भूमी का देने पर विचार करने लगे लेकिन आशा पारिख मुम्ताज और शर्मीला टैगोर सरीखी उस दोर की बड़ी हिरोईनों ने उस डांसर के खिलाफ एक मुहीम सी छेड़ दी थी ऐसे में पूरी योग्यता होने के बावजूद भी वो बड़ी हिरोईनों की जलन की वज़ह से बड़ा मुकाम हांसिल नहीं कर पाई वो डांसर थी लक्षमी चाया जो अपनी डांसिंग और अदाइगी के कारन बड़ी हिरोईनों के लिए खत्रा बन गई थी इस वीडियो में लक्षमी चाया के बारे में आपको दिल्चस्प जानकारियां देने जा रही हूँ तो चलिए वीडियो की तरफ तो चलिए आपको उस एक्ट्रिस की पूरी कहानी बताती हूँ दोस्तों राजखोसला निर्देशित फिल्म मेरा गाओ मेरा देश को सूपर हिट बनाने में लक्षमी चाया पर फिल्माए गए तीन गीतों की महत्वपूर्ण भूमी का रही इस फिल्म में लक्षमी चाया ने मुन्नी बाई का किरदार निभाया था उनका किरदार गाओं की सारी खूफिया जानकारी डाकू जबबर सिंग तक पहुँचाने वाली लड़की का था इस डाकू का किरदार बिनोद खना ने निभाया था निर्देशिक राज खोसला ने खूले दिल से स्वेकार किया कि लक्षमी चाय की भूमिका ने आशा पारिख की भूमिका को डॉमिनेट कर दिया यह लक्षमी चाय ने फिलम में आशा पारिख जैसा बड़ी हिरोईन को साइड कर दिया था ये पहला उसर था जब किसी फिल्म में लक्षमी चाया को इतना बड़ा रोल मिला था वरणा उसके पहले फिल्मों में वो सर्फ नायका की सहेली या चोटी मोटी वैंप के किरदार ही निभाया करती थी मेरा गाउं मेरा देश के पहले लक्षमी चाया और आशा पारिख ने छे फिल्मों में एक साथ काम किया लेकिन इस फिल्म में लक्षमी चाया मेरा गाउं मेरा देश बेशक उस साल की सबसे ज्यादा हिट फिल्म साबित हुई लेकिन आशा पारिख के करियर के लिए ये फिल्म सबसे ज्यादा नुकसान देह साबित हुई मेरा गाउ मेरा देश की शानदार कामयावी और उसमें लक्षमी चाया की अदाईगी को देखते हुए उन्हें आगी के फिल्मों में ज्यादा स्पेस मिलने लगे 1972 यानी 1972 में प्रदर्शित फिल्म रास्ते का पत्थर फिल्म में हर वक्त एक नशे में चूर रहने वाली लड़की के किरदार में लक्षमी चाया ने जैसे जान डाल दी लेकिन बॉक्स आफिस पर फिल्म बुरी तरह फ्लॉप साबित हुई जिसकी वज़ा से लक्षमी चाया को कोई फाइदा नहीं हुआ इसके अलावा उस वक्त की ज्यादा तर बड़ी हिरोईनों आशा पारिख, मुम्ताज और शर्मिला ट्राइगोड ने लक्षमी चाया के विरुध एक मुहीम सी छेड़ रखी थी ऐसे में कोई भी फिल्मकार स्थापित नाइकाओं को नाराज करनाट नहीं चाहता था और लक्षमी चाया पूरी योग्यता होने के वावजूद उभर न सकी उस दोर के फिल्मकार मानते थे कि लक्षमी बहुत अच्छी डांसर होने के साथ ही उनमें जबरदस्ट एक्टिंग पोटेंशिल भी है उन दिनों डांसर एक्ट्रेस का बोल वाला था लेकिन इस थापित नाइकाओं को नाराज करना कोई आसान काम नहीं था मेरा गाओ मेरा देश फिल्म से पहले एंसिप्पी की सस्पेंस फिल्म गुमणाब में लक्षमी जाया पर फिल्माया एक मास्क पॉप गाना बहुत पॉपुलर हो चुका था जान पहचान हो जीना आसान हो इस गाने को गाया था मुहमद रफी ने ये गाना 2001 में रिलीज हॉलिवुड फिल्म घोस्ट वॉल्ड की ओपनिंग में जस्का तस रखा गया साल 1948 में 7 जनवरी को पैदा हुई लक्षमी चाया के फिल्मी करियर की शुरुआत शक्ती सामंता के फिल्म नौटी बॉआई के साथ हुई जो साल 1962 में रिलीज हुई थी इसमें किशोर कुमार, कलपना, सुलोचना, ओम प्रकाश, मदनपूरी, सुन्दर जैसे कलाकारों के बीच लक्षमी चाया ने अपनी उपस्थिती को बड़ी आसानी के साथ दर्ज करा दिया अख्तर मिर्जा निर्देशी 1965 में रिलीज हुई फिल्म मुहबबत इसको कहते हैं में वो शशी कपूर और नंदा जैसे स्टार्स के साथ थी और अपने काम और एकदम निराले अंदाज से उन्होंने धर्शकों को खासा प्रुभावित किया लक्षमी चाया ने तीसरी मनजिल प्यार का मौसम नौनिहाल और बहारों के सपने सहेत कुल 55 हिंदी फिल्मों में काम किया और लगभग हर फिल्म में उसने अच्छा काम किया लेकिन इसके बावजूर उन्होंने अपने करियर में 95 से अधिक हिंदी और माराथी फिल्मों में काम किया लक्षमी चायनी 1986 में प्रदर्शित फिल्म बिजली के बाद फिल्मों में काम करना छोड़ दिया इसके बाद उन्होंने गरीब बच्चियों को मुफ्त में नृत्य सिक्षा देने के लिए एक डांसिंग स्कूल खोल लिया ये बहुत चला भी लेकिन मुफ्त में नृत्य सिक्षा देने के कारण आर्थिक रूप से वो लगातार कमजोर होती गए लक्षमी चाया साई बाबा की जबरदस्त भक्त थी वो साई बाबा पर टीवी सीरियल बना कर अपनी अगाध श्रधा को अविव्यक्त करना चाहती थी लेकिन पैसे के अभाव और फाइनांस की समस्या के कारण उनका ये खुआप अधूरा रह गया लक्षमी चाया को कैंसर ने 9 मई 2005 को महज 56 साल की उम्र में लील लिया तो ये थी कहानी लक्षमी चाया की तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना है